ये कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित है। जब एक भालू लगभग 30 किलो cocaine खा जाता है, उसके बाद वो क्या हंगामा मचाता है वो आपको इस कहानी में पता लगने वाला है। कहानी की शुरुआत में हम एक प्लेन में एक ड्रग डीलर को देखते हैं जो यहाँ इस प्लेन से cocaine के बैगों को बाहर फेंक रहा था, क्योंकि इस प्लेन में कोई खराबी आ गई थी। जब वो प्लेन से उन बैगों को बाहर फेंक रहा होता है तो उसे एक बैग खुला हुआ मिलता है जिसमें से वो थोड़ा cocaine यूज कर लेता है। और फिर जब वो आखिरी बैग लेकर नीचे कूदने वाला होता है तो उसका सर प्लेन से टकरा जाता है और वो बेहोश होकर नीचे गिरता है। जिसके अगले दिन हम एक कपल को जंगल में मंगल करता हुआ देखते हैं। ये दोनों जब जंगल में घूम रहे होते हैं तो इन्हें घूमते घूमते एक भालू दिखाई देता है, जिसे देखकर ये दोनों बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं। पर जैसे ही ये उसकी फोटो खींचने के लिए कैमरा में देखते हैं तो वो भालू बहुत ज्यादा अश्लील हरकतें कर रहा था और एक पेड़ को ही ठोकने में लगा था, जिसे देखकर ये दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। पर इन्हें क्या पता था कि वो भालू थोड़ी देर में इनकी ही बजाने वाला है। और फिर जब ये दोनों उसकी फोटो खींचने वाले थे तो वो भालू अचानक से इनके सामने आ जाता है, जिसको देखकर अब इनकी फटना स्टार्ट हो जाती है। लेकिन यहाँ चचा चौधरी अपनी गर्लफ्रेंड को भागने के लिए नहीं कहते, वो शांत रहकर खड़े रहने के लिए कहते हैं। पर ऐसे मामलों में लड़कियां भागने में आगे रहती है, तो चचा चौधरी की गर्लफ्रेंड भी यहाँ से भागने लग जाती है, जिसके पीछे अपने चचा चौधरी को भी भागना पड़ता है। अब इन्हें देखकर भालू बहुत गुस्से में आ गया था, क्योंकि वो तो यहाँ इनसे फोटो खिंचवाने आया था, पर ये दोनों तो भाग रहे थे। तो अब वो भालू भी इनके पीछे भागता है, लेकिन भागते भागते चचा चौधरी का पांव पत्थर से टकरा जाता है और अपने चचा चौधरी नीचे गिर जाते हैं, जिस वजह से भालू पहाड़ी से सीधे चचा चौधरी की गर्लफ्रेंड पर छलांग मार देता है। चचा चौधरी अपनी गर्लफ्रेंड को बचाने की कोशिश करते हैं, पर भालू उसे घसीटते हुए अपने साथ ले जाता है और चचा चौधरी के लिए उनकी गर्लफ्रेंड का पैर फेंक देता है, जिसे देखकर चचा चौधरी की फटकर चौबारा हो जाती है और वो यहाँ से भाग जाते हैं। अब यहाँ भालू ने इन पर अटैक इसलिए किया था क्योंकि उसने प्लेन से गिराए गए cocaine का नशा कर लिया था। इसके बाद हमें न्यूज में दिखाया जाता है कि प्लेन से गिरने वाले ड्रग डीलर की लाश पुलिस को मिल गई है और उससे पुलिस को एक बैग cocaine का भी मिला है। यहाँ हम डिटेक्टिव बॉब को देखते हैं जो कि इस केस की छानबीन के लिए यहाँ आया था। वो प्लेन से कूदने वाले की लाश को देखकर बताता है कि वो इसे जानता था और ये एक बहुत बड़े ड्रग डीलर सिड के लिए काम करता है। उसे शक होता है कि इसके पास सिर्फ एक ही बैग नहीं हो सकता है, इसने बाकी बैगों को शायद जंगल में फेंके होंगे। इसके बाद बॉब यहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ हम सिड को देखते हैं जो अपने बेटे के दोस्त ताबीद को बताता है कि उसका ड्रग डीलर वाला आदमी प्लेन से गिरकर मर गया है और पुलिस को सिर्फ उससे एक ही बैग cocaine का मिला है। वो यहाँ उसे ये भी बताता है कि जब भी उनके प्लेन में ऐसी कोई खराबी आती है तो वो लोग ऐसी सिचुएशन में सारा का सारा cocaine जंगल के बीच ब्लड माउंट पे फेंक देते हैं। और अब सिड चाहता था कि दाबीद और उसका बेटा एडी जंगल में जाकर cocaine को उस तक पहुंचा दे, लेकिन दाबीद जब ये सब बात एडी को बताता है तो वो ये काम करना नहीं चाहता था, क्योंकि हाल ही में उसकी बीवी की डेथ हो गई थी, जिस वजह से वो बहुत दुखी था और उसने ये सब काम छोड़ दिए थे। लेकिन दाबीद के कहने पर वो इस काम को करने के लिए राजी हो जाता है। जिसके बाद हम डीडी और हेनरी नाम के दो बच्चों को देखते हैं जो कि अपना स्कूल बंक करके जंगल के पास झरने की तरफ जाते हैं। लेकिन जंगल में आगे जाने पर इन दोनों को कोकेन्स के कुछ पैकेट मिलते हैं, तो ये दोनों अब उस cocaine को यूज करने लग जाते हैं। पर तभी इधर वो भालू आ जाता है। उसने यहाँ बहुत सारा cocaine का नशा किया होता है, जिसे देखकर ये दोनों तो अब डर के मारे भाग जाते हैं। दूसरी तरफ हम डीडी की मॉम सैरी को देखते हैं, जो अपने बच्चों को ढूंढने के लिए रेंजर और पीटर के पास आती है और उन्हें अपने बच्चों को ढूंढने के लिए जंगल में साथ चलने के लिए कहती है। जिसके बाद हम डेविड और एडी को देखते हैं, जो अपने cocaine को ढूंढने के लिए ब्लैक माउंट पर पहुंच गए थे। ताबीद यहाँ रुककर एक वॉशरूम में जाता है तो यहाँ उसे कुछ छपरी लौंडे मिलते हैं, जो कि ताबीद को धमकाकर उसे लूटने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन ताबीद उनसे लड़कर उन तीनों को बहुत मारता है, इतना कि उन तीनों को बेहोश कर देता है। पर इस लड़ाई के दौरान उसके कंधे पर भी एक चाकू लग गया था। और फिर जब यहाँ एडी आता है तो वो इन तीनों की तलाशी करने लग जाता है और उसे इन तीनों से एक cocaine का पैकेट मिल जाता है, जो कि वही cocaine था जो कि प्लेन से फेंका गया था। अब ये देखकर ताबीद इन्हें मारकर इस cocaine के बारे में पूछता है कि ये कहाँ से मिला उसे। तो इनमें से एक लड़का बताता है कि उन्हें ये cocaine जंगल में पहाड़ी के ऊपर से मिला था और उन्होंने बाकी का सारा cocaine वहीं छुपा कर रखा है। जिसके बाद अब दाविद और एडी इस लड़के को लेकर उस जंगल की तरफ निकल जाते हैं जहां के उन लोगों ने cocaine को छुपा कर रखा है। दूसरी तरफ सारी रेंजर और पीटर जब जंगल में अपने बच्चों को ढूंढ रहे थे तो इन्हें हेनरी एक पेड़ पर चढ़ा हुआ मिलता है, जो इन तीनों को बताता है कि जंगल में एक पागल भालू है जिसने कि उन पर अटैक किया था। लेकिन पीटर और रेंजी उसकी इन बातों पर भरोसा नहीं कर रहे थे और तभी इधर वो भालू आ जाता है जो कि पीटर को पकड़कर जंगल की तरफ घसीटता है। पर रेंजी यहाँ फायर करती है तो भालू पीटर को छोड़ देता है और पीटर cocaine के पैकेट के ऊपर जा गिरता है। जिसके बाद अब वो भालू रेंजर पर हमला कर देता है और वो यहाँ उसका पिछवाड़ा ही काट देता है, जिससे रेंजर की फट जाती है और वो डर के मारे यहाँ से ये कहकर भाग जाती है कि वो ऑफिस से जल्दी से मदद लाती है। इसके बाद अब पीटर भी डर के मारे एक पेड़ पर चढ़ जाता है, लेकिन वो नशेड़ी भालू इतनी आसानी से जाने वाला कहाँ था। उसे पेड़ पर हेनरी दिखाई देता है तो वो उसे मारने के लिए उस पर चढ़ने लग जाता है, पर उस पेड़ पर चढ़ते वक्त भालू को दूसरे पेड़ में चढ़े हुए पीटर के कपड़ों से cocaine की स्मेल आती है, जिसे सूंघकर भालू हेनरी को छोड़ सीधे पीटर के पेड़ पर चढ़ जाता है और वो पीटर का चीरहरण करके उसे बेरहमी से मार देता है। तो अब ये देखकर हेनरी और सैरी ये देखकर जल्दी से यहाँ से भाग जाते हैं और वहाँ रेंजर जब अपने ऑफिस पहुंचती है तो वहाँ वही दो छपरी लौंडे आए हुए थे जिन्हें कि दाविद ने पेल रखा था। उन्होंने यहाँ से एम्बुलेंस को फोन किया होता है, पर तभी रेंजी देखती है कि उन दोनों ने उसके सारे पैसों को चुराए हुए हैं, तो वो अब अपनी गन को उन दोनों पर पॉइंट कर देती है। पर तभी दरवाजे पर आवाज आती है तो रेंजर उनमें से एक लड़के को दरवाजे को खोलने को कहती है और जब वो दरवाजा खोलता है तो उनके दरवाजे पर भालू बैठा हुआ था। रेंजर भालू को मारने के लिए गोली चलाती है, पर उसका निशाना इतना कच्चा था कि वो अपने आगे के लौंडे को ही मार देती है और गोली की आवाज सुनकर भालू घर के पीछे छुप जाता है। फिर रेंजर बचे हुए उस दूसरे लड़के को दरवाजे को बंद करने को कहती है और खुद भालू पर नजर दौड़ाने लगती है, लेकिन वो दूसरा लड़का दरवाजे को बंद करके उसी दरवाजे के सामने खड़ा था, जिसकी वजह से भालू दरवाजे की खिड़की से उस पर हमला कर देता है और उसकी गर्दन उखाड़ लेता है। और फिर थोड़ी देर बाद यहाँ एम्बुलेंस भी पहुंच जाती है, जिसे कि उन दोनों छपरियों ने बुलाया था। इस एम्बुलेंस में दो लोग होते हैं और वो दरवाजा खोलने की कोशिश करते हैं, पर दरवाजे पर तो एक छपरी की लाश पड़ी हुई थी। फिर जब वो दोनों अंदर आते हैं तो उन दोनों में से जो एक लड़की थी उसे रेंजी मिल जाती है, जो कि बहुत जख्मी हालत में थी। और जो दूसरा बंदा था वो ये देखने के लिए कि यहाँ हुआ क्या है, एक दरवाजे को खोल देता है, जिसके अंदर उसे वही नजरेड़ी भालू दिखाई देता है और वो अब दरवाजा तोड़कर इन पर अटैक कर देता है। तो अब बेथ जल्दी से रेंजर को एंबुलेंस में डालती है और गाड़ी स्टार्ट करती है, लेकिन अभी वहाँ उसका साथी टॉम दरवाजे में दबा हुआ था और उसके ऊपर वही भालू चढ़ा हुआ था। पर तभी टॉम के हाथ एक रेड बैग लगता है, जिसे वो भालू को मारकर फेंकता है। तो भालू को लगता है कि इस बैग के अंदर भी cocaine है, तो वो तुरंत उठकर उस बैग की तरफ जाता है, जिससे अब टॉम यहाँ से बचकर एंबुलेंस की तरफ भागता है और उसमें चढ़ जाता है। लेकिन जब भालू को उस बैग में cocaine नहीं मिलता तो भालू एंबुलेंस के पीछे पड़ जाता है और वो कूद कर एंबुलेंस के अंदर पहुंच जाता है, जिसकी वजह से रेंजर उस एंबुलेंस से बाहर गिरती है और उसका सर वहीं पर फट जाता है। अब यहाँ एंबुलेंस में भालू टॉम के ऊपर चढ़ जाता है और उसका चीर फाड़ करके उसे मार देता है, जिसे देखकर बेथ बहुत डर जाती है और उसके हाथ से गाड़ी का कंट्रोल छूट जाता है, जिसकी वजह से उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है और वो एक पेड़ पर जा टकराती है और बेथ एंबुलेंस से छटक कर बाहर गिरती है और उसकी भी वहीं पर डेथ हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ हम डिटेक्टिव बॉब को देखते हैं, जो कि दाविद और एडी से पहले cocaine के ठिकाने पर पहुंच गया था और उसे यहाँ cocaine मिल जाता है। और फिर जब दाविद और एडी यहाँ पहुंचते हैं तो उन्हें cocaine ना मिलने की वजह से दाविद अब उस लड़के को गोली मारने वाला होता है, लेकिन तभी डिटेक्टिव इन दोनों पर गन पॉइंट कर देता है और दाविद को गन फेंकने के लिए कहकर सरेंडर करने के लिए कहता है। दाविद अपनी गन को फेंक देता है, पर जब डिटेक्टिव उस टिम्बल से उतरने की कोशिश करता है तो दाविद अपनी गन को पकड़ने के लिए आगे बढ़ता है, पर डिटेक्टिव उसके हाथ पर गोली चला के उसकी उंगलियां उड़ा देता है। लेकिन फिर भी दाविद उस गन को पकड़कर टिम्बल के नीचे छुप जाता है और फिर तभी इधर वो नशेड़ी भालू आ जाता है, जो कि नशे में होता है और वो यहाँ एडी के ऊपर सो जाता है। ये देखकर दाविद एडी के पास आता है और उसे निकालने की कोशिश करता है, पर तभी उससे cocaine का एक पैकेट गिर जाता है, जिसकी स्मेल से भालू फिर से जाग जाता है और वो उस cocaine के पैकेट को पूरा खा लेता है। जिसके बाद वो एडी को पकड़कर उसे खाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी डिटेक्टिव बॉब अपने बैग से cocaine का एक पैकेट खोलता है और भालू को दिखाकर उसे जंगल की तरफ फेंकता है, जिसकी स्मेल से अब भालू उस जंगल की तरफ चला जाता है। जिसके बाद ये तीनों अब आपस में समझौता कर लेते हैं और डिटेक्टिव बॉब इन्हें यहाँ से जाने के लिए कहता है, लेकिन तभी डिटेक्टिव बॉब को कोई गोली मार देता है और ये गोली मारी थी सिड ने। और फिर वो डिटेक्टिव के पास आता है और उसे अपने cocaine के बारे में पूछता है, तो डिटेक्टिव उसे बताता है कि उसने सारा का सारा cocaine उस भालू को दे दिया है जो कि झरने की तरफ गया है। तो अब ये तीनों भी उस झरने की तरफ निकल जाते हैं। जिसके बाद हम स्टार्टिंग में दिखे चचा चौधरी को देखते हैं, जो कि जंगल में भागते भागते हेनरी और सारा को मिल जाते हैं। वो यहाँ सारा को बताते हैं कि उसकी बेटी अभी जिंदा है और वो झरने की तरफ गई है। जिसके बाद अब ये तीनों भी उस झरने के पास पहुंचते हैं, जहां इन्हें उस भालू की गुफा मिलती है। अब चचा चौधरी तो उस गुफा में नहीं जाते हैं, लेकिन सारा और हेनरी उस गुफा के अंदर चले जाते हैं, जहां इन्हें उस भालू के दो बच्चे दिखाई देते हैं और उन दोनों ने भी बैग से बहुत सारा cocaine खाया हुआ था और दोनों ही नशे में थे।
इसके बाद सारा को यहाँ अपनी बेटी डीडी भी मिल जाती है, लेकिन तभी इधर भालू के आने की आवाज़ सुनाई देती है। तो अब सारा अपने दोनों बच्चों को लेकर गुफा से आगे बढ़ने लगती है और झरने के पास पहुँच जाती है, जिसके थोड़ी देर बाद एडी, सिड और दाविद यहाँ पहुँच जाते हैं और इन्हें इस गुफा में यहाँ एक खुला हुआ cocaine का बैग मिलता है। तो एडी और दाविद सिड को इसे वापस लेकर चलने के लिए कहते हैं, पर सिड उनकी बात को नहीं मानता। वो कहता है कि उसे अपना पूरा cocaine चाहिए और जब वो गुफा में आगे बढ़ता है तो उन्हें सारी और उसके बच्चे दिख जाते हैं और तभी सिड के पास cocaine का बैग देखकर भालू के वो दोनों बच्चे बैग में लिपट जाते हैं। तो सिड उनसे बैग को छुड़ाने के लिए उनको एक cocaine का पैकेट दे देता है। इसके बाद सिड एडी को ऊपर लटका हुआ एक cocaine का बैग निकालने के लिए कहता है, लेकिन तभी इधर ऊपर वो भालू आ जाता है, जिसे देखकर सारी अपने बच्चों को लेकर झरने में कूद जाती है। और फिर जब भालू सिड की तरफ बढ़ रहा होता है तो सिड उस पर गोलियां चलाने लग जाता है, जिसमें से उसकी एक गोली दाविद के हाथ पर लग जाती है। जिसके बाद दाविद और एडी भी झरने से नीचे पानी में कूद जाते हैं और अब भालू भी गोली की वजह से नीचे पहाड़ी में गिरकर बेहोश हो चुका था। इसके बाद सिड फिर से उस बैग को निकालने की कोशिश करता है, पर बैग निकालते वक्त उसमें से एक cocaine का पैकेट बाहर निकलकर फट जाता है और वो सारा cocaine नीचे भालू के ऊपर गिरता है, जिसकी स्मेल से वो भालू फिर से उठ खड़ा हो जाता है और वो अब पहाड़ी से ऊपर चढ़कर सिड को अपने पंजों से फाड़ देता है और सिड वहीं पर मर जाता है। और अब नीचे तावीद को गोली लगने की वजह से एडी बहुत घबराया हुआ था, तो यहाँ उसके पास सारी आती है जो कि नर्स का काम किया करती थी। वो यहाँ तावीद की मदद करती है और उसे बचा लेती है, जिसके बाद ये सभी अपने अपने घर चले जाते हैं। और फिर कुछ दिनों बाद एक कपल फिर से जंगल में भालू को देखने के लिए जाता है। यहाँ भालू और उसके बच्चे खेल रहे होते हैं, पर जब भालू की नज़र इन दोनों कपल्स पर पड़ती है।
लौड़े लग गए।